हलो स्टूडेंस वेलकम टू मैंगनेट प्रिंज हम अपना काविकंड का नया चैप्टर लेकर आए हैं इस चैप्टर का नाम है गीत अगीत जैसे हम देख रहे हैं गीत है और अगीत दिये हैं ये जो गीत लिखा गया है ये रामधारी सिंग दिनकरद्वारा लिखा गया है ये तीन स्टेंजा में हमारे सामने रख्या गया है और तीनों जगे ही अलग-अलग गीतों का वर्णन किया गया है कि कैसे कैसे कौन गीत गा रहा है ये इसमें बताया गया है तो देखते हैं कि रामधारी सिंदिनका जी ने हमारे सामने कैसी कविता रखी है और हमसे क्या चीज बताने की कोशिश करी है तो पहला क्या है गाकर गीत विरह से तटनी वेगवती बहती जाती दिल हलका कल लेने को उपलों से कुछ कहती जाती तट पर एक गुलाब सोचता देते स्वर यदि मुझे विधाता अपने पतजर के सपनों का मैं भी जग को गीत सुनाता गागा कर बह रही निरजरी पाटल मूख खड़ा तट पर है गीत अगीत कौन सुन्दर है तो यहाँ पर जो यह वरंण किया जा रहा है एक नदी बह रही है और वो अपने तट को छोड़ती जा रही है उसका प्रेमी है और नदी आगे जलती जा रही है यानि कि उसको छोड़ रही है और विरह वेदना है तो वो गाना गा रही है और उसको देखते हुए कई लोगों ने कई चीजे कहीं है वही इसमें विस्तृत वर्णिंग किया गया तो अब देखते हैं क्या है गाकर गीत विरह से तटनी वेगवती बहती जाती यानि कि नदी जो है वो अपने तटों को छोड़ रही है और विरह के गीत गा रही है नदी बहते हुए अपने तटों को छोड़ रही है और विरह के गीत गाती हुई आगे बढ़ रही है दिल हलका कर लेने को उपलों से कुछ कहती जाती और अपनी विरहा वेदना को कम करने के लिए अपने दिल के जो बोज को है यानि विरहा वेदना को जो है वो कम करने के लिए जो बगल में पत्थर रखे हुए हैं यानि नदी के भी किनार किनार पत्थर रखेते ने, तो उपलों, उपलों मतलब पत्थर, उन पत्थरों से बहुत कुछ कहती हुई आगे बढ़ रही है, यानि कि उन पत्थरों को अपने विरहा गीतों को सुनाती हुई आगे बढ़ रही है, तट पर एक गुलाब सोचता, आपके वो जा रही है, अब तट पर क्या है? एक गुलाब का फूल खिला हुआ है क्या अब वो अकेला ख़ड़ा है और वो सोच रहा है क्या सोच रहा है? देते स्वर्यदि मुझे विधाता क्या कहते हैं प्रभू ईश्वर अगर आप मुझे स्वर देते यानि कि आप मुझे अगर बोलने की शक्ति देते अपने पतजर के सपनों का मैं भी जग को गीत सुनाता यानि कि मैं भी जब ज़ड़ जाता हूं मतलब मैं जब ज़ड़ता हूं पतजर का मौसम आता है न तो मैं ज़ड़ जाता हूं तो मेरे को अगर आप स्वर देते तो मेरे वो जो पतजड के दिन है पतजड के जो दीन है वो जो दीन बित्ते हैं बहुत मुश्किल के होते हैं वो भी उनके भी गीत जो है मैं वो सभी को सुनाता अगर आप मुझे स्वर देते तो मैं अपने पतजड के दिनों के वो कष्ट यहां पर गाने का अर्थात मतलब क्या हो रहा है गाने का मतलब कलकल कर आवाज बहती है नदी बहती है नदी जो है वो गाती हुई बह रही है पाटल मूख खड़ा तट पर और वो जो गुलाब का फूल है वो चुप चाप जो है उसे खड़ा बहता हुआ देख रहा है गीत अगीत कौन सुन्दर है जो गीत गा रहा है वो सुन्दर है या जो गीत नहीं गा पा रहा है वो सुन्दर है ना जाने कौन सुन्दर है मगर पूरा द्रश्ट ही बहुत सुन्दर लग रहा है तो यहाँ पर कवी ने आपको इसका विस्तरत वर्णन करके यहाँ पर बताया है अब इसको हम आपको पढ़के बता देते हैं कि इसका कैसे व्याख्या करी गई है रामधारी सिंदिनका जी की कविता गीत अगीत इन पंक्तियों में कभी जंगलों एवन पहाणों के बीच बहती हुई एक नदी का बड़ा ही आकरशक वर्णन किया है उन्होंने कहा है कि विरह अर्थात बिच्छन्न का गीत गाती हुई नदी अपने मार्ग में बड़ी तेजी से बहती जाती है अपने दिल से विरह का बोज हलका करने के नदी अपने किनारों पर उगी घास और उपलवों के बनावट करते हुए आगे बढ़ती चली जा रही है वहीं दूसरी और नदी के किनारे तट पर उगा हुआ एक गुलाब का फूल यह सोच रहा है कि अगर भगवान भी उसे बोलने की शक्ती देता तो वह भी गा गा कर सारे जगत को अपने पतजड के सपनों का गीत सुनाता तो इस प्रकार जहां एक और नदी अपनी विरह के गीत गाते हुए कलकल की आवाज करते हुए बैरे यह वहीं दूसरी और गुलाब का पौधा चुप चाब अपने गीत को अपने मन में दबाए किनारे पर खड़ा हुआ नदी को बैते देख रहा है तो इस तरीके से आप इसकी व्याख्या लिखेंगे अब दूसरे पैरा में उन्होंने दूसरे के बारे में वर्णन किया क्या किया है? बैठा शुक उस घनी डाल पर जो खोते को चाया देती पंक फुला नीचे खोतों में शुकी बैट अंडे है सेती गाता शुक जब किरण बसंती छूती अंगपण में शनकर किन्तु शुकू के गीत उमड कर रह जाते स इस नेह में सनकर गूंज रहा शुक का स्वर्वन में फूला अमरग शुकी का पर है गीत अगीत कौन जुन्दर है? तो अब फिर इसमें क्या हुआ? अब क्या है? एक खेत है खेत में एक पेड है घना पेड है और उस पेड के ऊपर एक तोता बैठा हुआ है शुक मतलब तोता तो क्या दिया? बैठा शुक उस घनी डाल पर जो खेतों को चाया देती तो क्या हुआ? कि जो है एक घना पेड है? उस घना पेड के सब से ऊपर जो है एक तोता बैठा हुआ है और वो पेड जो है वहाँ के खेतों को चाया दे रहा है पंक फुला नीचे खोते में शुकी बैट अंडे है सेती और उसी घने पेड में नीचे की तरफ में तोते का घोसला है और उसमें शुकी यानि कि मैना तोता मैना होते ना तो मैना जो है ना उसमें बैट कर अंडों को से रही है अर्थाद गर्मा हटते रही है गाता शुक जब किरण बसंती छूती अंगपण से छन कर और शुक जो है वो अपनी बहुत ही अच्छी आवाज में जो है वो गा रहा है गाना गीत गा रहा है और उसके पंकों से छनती हुई धूप जो है वो नीचे की तरफ आ रही है किन्तु शुकी के गीत उमड कर रह जाते सा इसने में सनकर अब जो शुकी मैना भी है वो तोते की जो गीत को सुनकर बहुत ही उच्छाहित हो जाती है वो भी गाना चाहती है मगर वो तो अंडे से रही है तो वो जो है गा नहीं पाती मतलग उसके पर जो है वो उसी में सनकर उसका इसने जो है उसी में जो है सुनकर रह जाता है वो गीत नहीं गा पाती गूंज रहा शुक का स्वर वन में और क्या है पूरे वन में यानि की पूरे जगहा पर जंगल में जो है शुक का यानि की तोते का गीत गूंज रहा है पूला अमरग शुकी का पर है गीत अगीत कौन सुन्दर है और उसके गीत को सुनकर शुकी जो है वो प्रेम से ओत्पोत होकर सिर्फ अपने परों को फैला कर रह जाती है गीत नहीं गाती है क्या करती है अपने परों को फैला कर रह जाती है अब बताईए कौन सुन्दर है जो गीत गा रहा है वो गीत जादा सुन्दर है या वो प्रेम का गीत जो मैना के दिल के अंदर ही अंदर चल रहा है क्या वो गीत सुन्दर है तो अब इसकी व्याख्या कैसे लिखेंगे खेतों में एक घने वरक्ष पर तोता बैठा हुआ है और उसी वरक्ष की चाओं में उसका घोसला है जिसमें मैना बड़े प्यार से अपने पंकों को फैलाए अंडे से रही है उपर पेड की डाल पर तोता बैठा हुआ जिसके उपर से पेड के पत्तों से छनकर सूर की किर्णे पड़ रही है वगाती हुए ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो सूर की किर्णों को शब्द प्रदान कर रहा हो पूरा का पूरा द्रिश्ट तोते के स्वर से गूझ रहा है अपनी खुशी का इजहार करती है। नेक्स पैरा में क्या दिया है? यह हमारा लास पैरा, तीन पैरा में दिया गया है, यह हमारा लास पैरा है। दो प्रेमी हैं, यहां एक जब बड़े सांज आलहा गाता। पहला स्वर उसकी राधा को घर से यहीं खीच लाता। में गुनती है, वह गाता पर किसी वेग से फूल रहा इसका अंतर है, गीत अगीत कौन सुन्दर है। तो यहां पर क्या बोल रहे हैं? अब यहां पर दो प्रेमियों की बात हो रही है। एक प्रेमी जो है वह गीत गा रहा है और उसकी प्रेमी का उस से खिची चली आती है। तो क्या दिया है इसमें? दो प्रेमी यहां एक जब बड़े सांज आलहा गाता। दो प्रेमी हैं यहां पर और एक प्रेमी जो है वो शाम को गीत गा रहा है आला गा रहा है शाम के समय जो है वो बहुत ही प्रेम भरा गीत गा रहा है पहला स्वर उसकी राधा को घर से यहीं खीच लाता वो जैसे ही पहला स्वर लगाता है पहला तो उसकी राधा अर्थात उसकी प्रेमी का जो है वो घर से खिची हुई यहां पर चली आती है उसके गीत को सुनकर यहां पर खिच कर चली आती है चोरी चोरी खड़ी नीम की चाया में चुपकर सुनती है और अब आई है तो आगे सिधे अपने प्रेमी के सामने नहीं आई है वो चुपचाप एक नीम के पेड़ के नीचे खड़ी होकर उसके गीत को सुन रही है हुई न क्यों मैं कड़ी गीत की विगना यो मन में गुनती है क्याती है मैं क्यों नहीं आकर इसके गीत के साथ में गाने लगी तद वो गा रहा है मैं भी स्वर मिला कर उसके साथ गाने लगती ये चीज उन्हों अपने मन ही मन में सोचने लगती है वह गाता पर किसी वेग से फूल रहा इसका अंतर वो बहुत ही तनमेता के साथ बहुत ही प्रेम भरा गीत गा रहा है मगर यहां प्रेमिका जो है अंदर ही अंदर बहुत जादा प्रसन हो रही है अंदर ही अंदर उसके अंदर भी गीत चल रहा है मगर वो गा नहीं रही है यानि वो खुशी के गीत गा रहा है वो और प्रेमिका जो है अंदर ही अंदर खुशी से जो है वो बहुत ही खुश हो रही है गीत अगीत कौन सुन्दर है तो अब यहाँ पर कौन सुन्दर है कौन सा गीत सुन्दर है जो प्रेमी गा रहा है या जो प्रेमिका के अंदर गीत चल रहा है तो इसमें कौन सा गीत जादा सुन्दर है जो गाया जा रहा है जो नहीं गाया जा रहा है तो इसकी व्याख्या कैसे करेंगे यहाँ पर अगीत की इन पंक्तियों में कवी ने दो प्रेमियों का वर्णन किया है एक प्रेमी जब शाम के समय अपनी प्रेमिका को बुलाने के लिए गीत गाता है तो वो उसके स्वर को सुनकर खिची चली आती है और पेडों के पीछे चुपकर चुपचाप अपने प्रेमी को गीत गाते हुए सुनती है वह सोसती है कि मैं इस गाने का हिस्सा क्यों नहीं हूँ नीम के पेडों के नीचे अपने प्रेमी के गीत को सुनकर उसका हिदय फूला नहीं समाता वह चुब चाप अपने प्रेमी के गीत का आनंद लेती रहती है इस प्रकार जहाँ एक ओर प्रेमी गीत गाकर अपनी सुंदर्ता का बखान कर रहा है वहीं दूसरी और चुप रहे कर भी प्रेमी का उतने ही प्रभावशाली रूप से अपने प्यार को वेक्त कर रही है इसलिए उसका अगीत भी किसी मधुर गीत से भी कम नहीं है तो यहाँ पर तीन तरीके से आपको चीजे बताई गई एक जो गीत गा रहा है दूसरा जो उसके रियक्षिन के साथ चुप चाप खड़ा हुआ है चुप चाप सुन रहा है लेकिन उसके मन में भी चल रहा है तो मन की फीलिंग्स भी हमें बताई है तो यहाँ रामधारी सिंधिनकन ने जो हमारे सामने रखी है वो एक चीज यह है जो गाया जा रहा है और जो नहीं गाया जा रहा है इसमें कौन सा जादा सुन्दर है दोनों ही अपनी जगा बहुत मातपूर है और दोनों ही बहुत सुन्दर है इस तरीके से रामदारी सिंदिंकन में बिना कही बात भी कितनी प्रभावशाली और सुन्दर होती है ये चीज हमारे सामने व्यक्त करिए आई होब ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इसको किस तरीके से व्याख्या करनी है कैसे करनी है और कैसे हम इसको पंक्तियों में बांधेंगे तो अब इसके प्रश्णुत्तर प्रश्णुत्तर के लिए हमारे लिए थोड़ी देर का वेट करिए हमारा नेक्स वीडियो आपके लिए प्रश्णुत्तर लेकर आएगा थैंक्यू बबाई